नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं the news और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal यूं तो हर मामले में बढ़ चढ़ करके बातें करते हुए नजर आते हैं, लेकिन जैसे ही उनसे स्वाति मालीवाल मामले को लेकर के सवाल पूछा जाता है तो वो घबराते हुए नजर आते हैं और उनकी ये घबराहट साफ तौर के उनके चेहरे पर दिखाई देती है। आपको बता दें कि एक बार फिर से उनसे स्वाति मालीवाल मामले को लेकर के सवाल पूछा जाता है और Arvind Kejriwal जो है वो घबरा जाते हैं और इतना ज्यादा घबरा जाते हैं कि उनका गला सूख जाता है और वो पानी पीते हुए नजर आते हैं। आपको बता दें कि जिन एंकर ने उनका इंटरव्यू लिया, इस वक्त सोशल मीडिया पर उनकी काफी ज्यादा तारीफ हो रही है। आपको बता दें कि India टीवी के एंकर हैं पिनाज त्यागी, जिन्होंने स्वाति मालीवाल मामले को लेकर के Arvind Kejriwal से सवाल पूछा। अब वो लगातार जो है वो सोशल मीडिया पर ये वीडियो क्लिप वायरल हो रही है और इसी के साथ ही लोग पिनाज त्यागी की तारीफ कर रहे हैं कि बड़े से बड़ा News चैनल का कोई भी एंकर Arvind Kejriwal से स्वाति मालीवाल मामले को लेकर के सवाल नहीं पूछ पाया, लेकिन पिनाज त्यागी ने कमाल कर दिया और Arvind Kejriwal की तो बोलती ही बंद हो गई। आपको बता दें कि Delhi के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने India टीवी से खास बातचीत की और इसी के साथ ही Arvind Kejriwal ने कई सारे सवालों का जवाब दिया कि कैसे उन्हें फर्जी केस में फंसाया गया। उन्होंने कहा कि देश के संवैधानिक संस्थाओं को BJP सरकार खत्म कर रही है और आज न्यायपालिका पर भी बहुत बड़ा प्रेशर है। इसी के साथ ही CM ने यह भी कहा कि जेल में रहकर सरकार चलाऊंगा और इस संबंध में जरूरत पड़ी तो हम कोर्ट भी जाएंगे। इतना ही नहीं, उन्होंने ये तक कह दिया कि अगर BJP की सरकार बनती है तो अगले टर्म में देश के कई ऐसे दिग्गज नेता होंगे जो कि सलाखों के पीछे होंगे, फिर चाहे वो Rahul Gandhi हो गए, एमके स्टालिन हो गए या फिर ममता बनर्जी हो गए। लेकिन जैसे ही Arvind Kejriwal से स्वाति मालीवाल मामले को लेकर के सवाल पूछा जाता है, Arvind Kejriwal पूरी तरीके से घबरा जाते हैं और उनकी एक घबराहट उनके चेहरे पर शिकन के तौर पर देखी जाती है। न सिर्फ Arvind Kejriwal का गला सूखता है बल्कि वो पानी पीते हुए नजर आते हैं और उनको हिचकी भी आ जाती है। इसी के साथ ही उन्होंने इस सवाल का जवाब तो नहीं दिया, लेकिन हाँ ये जरूर कहा कि मैं इस मुद्दे पे कुछ भी बोलना या टिप्पणी करना उचित नहीं समझता क्योंकि ये मामला कोर्ट में है। दरअसल आपको बता दें कि India टीवी की जो एंकर है पिनाज त्यागी, उन्होंने यह सवाल पूछा कि आखिर 13 मई को शीश महल यानी कि आपके आधिकारिक आवास पे स्वाति मालीवाल के साथ क्या हुआ था, जिसके बाद Arvind Kejriwal कहते हैं कि इसके दो वर्जन हैं। एक वर्जन जो कि स्वाति मालीवाल ने पुलिस को बताया, दूसरा वर्जन विभव कुमार ने जो पुलिस को बताया। इसी के साथ ही उन्होंने कहा कि मैं वहां पर मौजूद नहीं था, ऐसे में मैं इस मामले में कोई भी टिप्पणी नहीं कर सकता। जिसके बाद पिनाज त्यागी उनसे ये कहती हैं, लेकिन आप ही के पार्टी के नेता एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और ये कहते हैं कि हाँ, स्वाति मालीवाल के साथ मारपीट हुई है, बदसलूकी की है और बाकायदा CM जो है इस मामले को संज्ञान में लिए हैं और अपराधी के खिलाफ कड़ी कार्रवाई की जाएगी। लेकिन अगले ही दिन विभव कुमार आपके साथ एयरपोर्ट पर नजर आते हैं, जिसके बाद भी Arvind Kejriwal इस सवाल का जवाब नहीं देते और ये कहते हैं कि मैं बस इस मामले में टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा। लेकिन अब सोशल मीडिया पर यह क्लिप काफी ज्यादा वायरल हो रही है और लोग Arvind Kejriwal को घेरते हुए नजर आ रहे हैं। कई लोगों ने तो ये तक कह दिया कि शराब घोटाला मामला भी न सिर्फ पुलिस के पास है बल्कि ये मामला कोर्ट के पास है और बाकायदा राष्ट्रीय जांच एजेंसियां इस मामले की जांच कर रही है। लेकिन बार बार आप इस मामले में टीका टिप्पणी क्यों करते हैं? न सिर्फ News चैनल्स में बल्कि आप कई सारे रैलियों में जाते हैं फिर भी इस मामले में टीका टिप्पणी करते हैं। लेकिन जब सवाल स्वाति मालीवाल पर आता है तो आप ये कहते हैं कि यह मामला कोर्ट में है और आप इस पर टिप्पणी नहीं कर सकते, ये कैसे चलेगा? आपको बता दें कि इसी के साथ ही सोशल मीडिया पर दो तस्वीरें इस वक्त शेयर हो रही है, जिसमें एक Arvind Kejriwal है जो पानी पीते हुए नजर आ रहे हैं और इसी के साथ ही एक दूसरी तस्वीर है जो कि नायक फिल्म का है, जिसमें अमरीश पुरी ने एक CM का कैरेक्टर प्ले किया था और वो बलराज चौहान के नाम से जाने गए थे, जिसमें भी आप देख सकते हैं कि जो रिपोर्टर होता है शिवाजी राव गायकवाड़, जब उनसे सवाल पूछता है तो वो भी इसी तरीके से पानी पीने लगते हैं और ये क्लिप Arvind Kejriwal के साथ शेयर की जा रही है। अब इसमें तमाम लोग जो है अपनी प्रतिक्रिया भी साझा कर रहे हैं, जिसमें BJP नेता से लेकर के कई सारे आम जनता भी और एक्टर भी शामिल है। बता दें कि जाने माने बॉलीवुड एक्टर परेश रावल जो है वो इस क्लिप को शेयर करते हुए कहते हैं कि पाप आपके पूरी तरीके से लिपट चुका है, यानी कि अब पाप का घड़ा भर चुका है। इसी के साथ ही BJP नेता और Delhi प्रदेश के उपाध्यक्ष कपिल मिश्रा कहते हैं कि जो सवाल बड़े बड़े पत्रकार दो पैसे के लालच में पूछने से डर गए, वो सवाल जब पिनाज त्यागी ने पूछे तो भ्रष्टाचारी का गला सूख गया, चेहरे का रंग उड़ गया। वहीं BJP प्रवक्ता शिवम त्यागी कहते हैं कि अगर बेशर्मी का कोई कंपटीशन होता तो Arvind Kejriwal हमेशा नंबर 1 पर आते। जैसे ही एंकर ने स्वाति मालीवाल के बारे में सवाल पूछा तो देखिए किस बेशर्मी के साथ ये मुस्कुराने लगा। यह आदमी Delhi की महिलाओं का भाई होने की बात करता है, शर्म करो Kejriwal, शर्म करो। वहीं एक अन्य ट्विटर यूजर जितेंद्र प्रताप सिंह इस वीडियो क्लिप को शेयर करते हुए ये कहते हैं कि मेरे एक मित्र India टीवी में प्रोडक्शन हेड है, वो बता रहे हैं कि Arvind Kejriwal ने इंटरव्यू के लिए अप्रोच किया और कुल 35 सवालों की लिस्ट भेजी गई थी, आपको ये सवाल पूछने हैं। फिर रजत शर्मा शातिर निकले, उन्होंने बोल दिया कि ठीक है, और जब Kejriwal इंटरव्यू के लिए आए तब देखिए कि आउट ऑफ सिलेबस सवाल पूछा गया, तब कैसे ये किसी आने लगे। इसी के साथ ही मनीष सिंह नाम के एक ट्विटर यूजर लिखते हैं कि India टीवी के पत्रकार पिनाज त्यागी ने आज झूठ के सरदार Arvind Kejriwal की वाट लगा दी। के साथ ही बाला नाम के ट्विटर यूजर कहते हैं कि साक्षी, सौरभ, संजय शर्मा और प्रीति के लिए Arvind Kejriwal पूरी तरीके से तैयार थे, लेकिन पिनाज त्यागी सिलेबस से बाहर हो गई और ये सवाल पूछ डाला। वहीं सरदार लकी सिंह लिखते हैं कि एंकर ने पानी पिला डाला, Kejriwal झिंगा लाला। वहीं रोहित जैन नाम के यूजर लिखते हैं कि अगर किसी को डर का चेहरा देखना हो तो वो इस वीडियो में Arvind Kejriwal का चेहरा देख ले, डर क्या होता है पता चल जाएगा। वहीं अगर हम अन्य यूजर की बात करें तो श्याम कुमार लिखते हैं कि पिनाज त्यागी द्वारा Arvind Kejriwal का लिया इंटरव्यू साहसिक है, Kejriwal हर इंटरव्यू में अपना वर्जन ही सुना रहे थे, पिनाज आउट ऑफ सिलेबस निकली। आपके यूट्यूब चैनल पर इन दिनों इस इंटरव्यू का न तो कोई लाइव हुआ है और ना ही इसे कहीं दिखाया गया है, लेकिन ये इंटरव्यू India टीवी पे आप देख सकते हैं। इसी के साथ ही संजय पांडे नाम के यूजर लिखते हैं कि खुद को नायक का शिवाजी राव समझता था, पिनाज त्यागी ने बलराज चौहान बना दिया। चोरों के लिए चोरों की तरह झुकी नजरें देखकर Delhi वाले भी ये सोच रहे होंगे कि आखिर किस चोर को अपना राजा बना लिया है। इसी के साथ ही BJP नेता तजिंदर पाल सिंह बग्गा ने भी Arvind Kejriwal की ये फोटो शेयर की है। हालांकि उन्होंने कुछ कैप्शन नहीं दिया है, लेकिन जो तस्वीर उन्होंने शेयर की है वो तस्वीर ही अपने आप में चीजों को बताने के लिए काफी है। इसी के साथ ही अजीत भारती जो है वो लिखते हैं कि पिनाज त्यागी जी द्वारा किया गया ये इंटरव्यू उन तमाम लैपडॉग एंकरों, रिपोर्टर्स के लिए प्रशिक्षण सामग्री है जो Kejriwal या aam aadmi party के किसी भी नेता के फॉलो प्रश्न नहीं पूछ पाते। व्यावसायिक हित एक तरफ, परंतु 10 वर्षों में पहली बार किसी पत्रकार ने Arvind Kejriwal से वो प्रश्न पूछे जो पूछे जाने चाहिए थे। मैं पानी पिला दिया पर नहीं जाऊंगा क्योंकि वो शारीरिक आवश्यकता हो सकती है, संभव है कि गला सूख गया होगा, लेकिन विज्ञापन नहीं देंगे कि अखत धमकी से डराने वाले ऐसे समय में पिनाज त्यागी का ये साक्षात्कार पूरे चुनाव का सबसे साहसिक इंटरव्यू है, जिसके लिए वो धन्यवाद की पात्र है। हर पत्रकार के जीवन में ऐसे क्षण आते हैं जब उनके पास दो विकल्प होते हैं, अपना कार्य सत्य निष्ठा से करें, नेता के सामने उनके प्रभाव में आकर उनकी शर्ट का ब्रांड और उनके ट्वीट को पढ़कर उसे पूछे कि इतनी क्रांति कहां से भर गई आप में। नाज ने पहला विकल्प चुना है। आपको बता दें, हालांकि Arvind Kejriwal ने पिछले कई दिनों में कई सारे News चैनल को इंटरव्यू दिया है और उनका ये इंटरव्यू जो है उनके सोशल मीडिया हैंडल यानी कि aam aadmi party और Arvind Kejriwal के खुद के सोशल आईडी से शेयर की गई है। लेकिन ये जो India टीवी ने सवाल पूछा है, पिनाज त्यागी ने जो सवाल पूछा है, वो आप न तो Arvind Kejriwal की प्रोफाइल में पाएंगे और ना ही aam aadmi party के प्रोफाइल में पाएंगे। तो जाहिर तौर पर यह बताना काफी है कि कैसे जब वो अखिलेश यादव के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे लखनऊ में, तब भी एक पत्रकार ने उनसे सवाल पूछा था और सेम इसी तरीके की स्थिति Arvind Kejriwal की तब भी देखने को मिली थी स्वाति मालीवाल का नाम सुनते ही। और यही स्थिति एक बार फिर से India टीवी के चैनल पे देखने को मिलती है जब पिनाज त्यागी स्वाति मालीवाल का नाम लेती है, उनके बारे में सवाल पूछती है। फिलहाल इस पूरे मामले को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। धन्यवाद।